हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Lisa and welcome to my show Kismat cards. और मैं आ गई हूं लेके कि नेक्स्ट 24 आवर्स आपके कैसे जाएंगे या क्या गाइडेंस या मैसेज है यूनिवर्स की साइड से। सो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपनी पहली राशि से जो कि है मेष राशि। लेट्स सी मेष राशि के लिए क्या मैसेज है नेक्स्ट 24 आवर्स में। ऑल राइट, सो मेष राशि वालों को लेके जो मैसेज है, पहली चीज़ तो ये कि मुझे ऐसा लगता है कि काफ़ी जो लोग हैं आपके लिए कोई स्पॉन्टेनियस या तो कोई यू नो ट्रैवल करके आपके पास आ सकता है या आप ट्रैवल करके किसी के पास जा सकते हो। काफ़ी लोगों के लिए मुझे कुछ एक ट्रिप जैसी यू नो एक स्पॉन्टेनियस डिसीजन भी लग रहा है कि यू नो आपको कहीं पे ट्रैवल करना पड़ सकता है या कुछ भी ऐसा। दूसरी चीज़ ये, अगर मैं बात करूँ आपके करियर को लेके, करियर के अंदर ना आपके अंदर वो कंपैरिजन नहीं आना चाहिए। हो सकता है नेक्स्ट 24 आवर्स में आपको ऐसा लगे कि शायद से आप और अच्छा कर सकते हो या शायद से उस इंसान का ज़्यादा अच्छा है, मेरा कम अच्छा है, तो वो वाली, वो कंपैरिजन वाली चीज़ अपने करियर में आपको बिल्कुल भी नहीं रखनी है। आपका जो पाथ है वो बहुत डिफरेंट है और आपको मेच्योरिटी के साथ यहाँ पे चलना है। आपको यू नो एक बहुत ही चीज़ें बहुत अनसर्टन लगेंगी, चैलेंजिंग लगेंगी, लेकिन आपको इस अनसर्टनिटी के साथ ही आगे बढ़ना है। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है वृषभ राशि। ओके, वृषभ राशि वालों की अगर मैं बात करूं, सबसे पहली चीज़ तो ये कि अगर आपको कोई भी इशू हो रहा था किसी टाइप की यू नो अंडरस्टैंडिंग को बिठाने में, या आपको ऐसा फील हो रहा था कि अ, शायद से आपको चीज़ें समझ नहीं आ रही थी, आपको समझ नहीं आ रहा था कि इस चीज़ का क्या आउटकम हो सकता है, किसी स्पेसिफिक सिचुएशन को लेके कितना आगे जाएगा कोई बॉन्ड, क्या है क्या नहीं, तो वहाँ पे अब बिकॉज आप उस चीज़ को बहुत डिटैचमेंट से देख रहे हो, बिकॉज अब आप अपने पर्सनल इमोशंस को उसके अंदर नहीं लेके आ रहे हो, तब आप उस सिचुएशन को और अच्छे से समझ पाओगे। आपके अंदर वो अंडरस्टैंडिंग और अच्छे से आती हुई दिख रही है और ये जैसे ही ये, अ, यू नो अंडरस्टैंडिंग आएगी उतनी ही, अ, इंटेंसिटी के साथ आप बाहर, अ, निकलते हुए दिखाई दे रहे हो, डार्कनेस से आप लाइट की साइड जाते हुए दिखाई दे रहे हो। लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है मिथुन राशि। ओके, मिथुन राशि वालों की अगर मैं बात करूं, अ, बहुत जल्द you know with in one month मुझे ऐसा लगता है कि, अ, आप अपने द वन से मिल सकते हो। जो भी पर्सन आपकी डेस्टिनी में है, आप उस पर्सन से मुझे मिलते हुए दिखाई दे रहे हो और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉन्ड मुझे दिखाई दे रहा है, एक सोलमेट कनेक्शन भी मुझे दिखाई दे रहा है। दिस इज़ समथिंग जो यू नो कोई नहीं, अ, कितनी लोग नज़र लगा लें, कुछ कर ले, लेकिन भगवान को अगर ये चीज़ आप दोनों को लेके आना है तो वो लेके आएंगे ही। तो मुझे स्ट्रॉन्ग रिकन्सिलिएशन वाली एनर्जी भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। कुछ लोगों के लिए एक न्यू पर्सन भी हो सकते हैं। लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है कर्क राशि।
ओके, कर्क राशि वालों की अगर मैं बात करूँ तो मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके अंदर किसी को लेके कुछ लाइकिंग हो सकती है। हो सकता है कि आप दोनों एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा बात भी कर रहे हो, एक जो फ्रेंडशिप वाली चीज़ है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रही है, आप दोनों के बीच में जो बॉन्ड है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो रहा है। लेकिन उसके साथ साथ आपको ये भी बोला जा रहा है कि आपको काफ़ी पेशेंस के साथ चलना है इस पर्सन को लेके, काफ़ी स्लो चलना है, कोई ज़्यादा डिसीजन नहीं लेना है। जैसे जैसे फ्लो में आप लोगों का जो बॉन्ड है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता जाएगा, आप दोनों एक दूसरे को और ज़्यादा अच्छे से जानोगे और जैसे जैसे जानोगे you will understand कि क्या आप दोनों को एक दूसरे से सेम चीज़ चाहिए या नहीं चाहिए। तो कर्क राशि वालों को लेके यही मैसेज है। और ज़रूरी नहीं है कि मतलब मुझे ऐसा लगता है कि आप में से काफ़ी लोग सिंगल हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो एक पर्सन के साथ डील कर रहे हैं लेकिन एक और पर्सन है जो आपकी लाइफ में आया हुआ है। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है सिंह राशि। ओके, सिंह राशि वालों के लिए जो <clears throat> आने वाला टाइम है वो कुछ ऐसी पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट करेगा, स्पेशली आपके करियर के अंदर, जहाँ पे आपका करियर बहुत ही फास्ट पेस से आगे बढ़ने वाला है। ठीक है, एक ऐसी एनर्जी भी आ सकती है कि शायद से आपको होश अता पता कुछ ना चले, आप इतना ज़्यादा अपने करियर में फोकस होने वाले हो, इतना ज़्यादा आप बिजी होने वाले हो। मुझे बहुत ज़्यादा ग्रोथ दिखाई दे रही है। इनफैक्ट ये मुझे स्टूडेंट्स के लिए भी यहाँ पे एक बहुत अच्छा मैसेज दिख रहा है कि जितना ज़्यादा आप इस चीज़ के अंदर you know मतलब एक ऐसा टाइम आने वाला है जहाँ पे आपको बहुत अच्छे से मन लगने वाला है कह लो, या फिर आप बहुत फोकस्ड होने वाले हो, बहुत मेहनत करने वाले हो अपने गोल्स को लेके, ठीक है, अपनी अचीवमेंट्स को लेके। तो उस चीज़ को लेके आप प्रिपेयर्ड रहें क्योंकि बहुत सारी एग्जॉशन भी होगी, आप काफ़ी you know exhaust होने वाले हो। तो बट ये कहीं ना कहीं आई थिंक अच्छा ही है आप लोगों के लिए। सो लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है तुला राशि। ओके, तुला राशि वालों को लेके जो मुझे मैसेज मिल रहा है वो ये है कि अगर अभी तक आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ फाइनेंशियल पिंच चल रहा था या फाइनेंशियली कुछ ना कुछ इशू चल रहा था जहाँ पे आपको लग रहा था कि आप कितनी मेहनत कर लो या तो पैसा रुकता नहीं है या चला जाता है या जो भी you know एक सेविंग नहीं हो रही थी, वो इनकम वाली जो चीज़ थी वो शायद से इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी, तो वहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जो फाइनेंसेस हैं वो इंक्रीज़ होने वाले हैं, जो आपकी इनकम वाली चीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा आपकी स्ट्रॉन्ग होने वाली है। और साथ में मुझे ये भी लग रहा है कि या तो हो सकता है आपने कभी कुछ you know बहुत बार ऐसा होता है कि हम कोई विश मांगते हैं जब भगवान से तो हम बोलते हैं कि भाई अगर मेरे पास ये चीज़ होगी तो मैं ये करूँगा या ये करूँगी, तो शायद से या तो आप लोग वो चीज़ करना भूल गए हो या कुछ ऐसा, तो आपके लिए यहाँ पे एक मैसेज है कि आपको उस चीज़ को याद करना है अगर कुछ ऐसा है तो, और तब जाके कोई भी अगर फाइनेंशियल ब्लॉक है तो वो चीज़ डेफिनेटली हटेगी। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है कन्या राशि।
ओके, कन्या राशि वालों की अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट 24 आवर्स में तो आ, सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपका दिमाग और आपकी फायर एनर्जी दोनों बहुत ज़्यादा मुझे पीक पे दिखाई दे रही हैं, ठीक है। तो आप लोगों को आ, सबसे पहली चीज़ तो ये ना बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, क्योंकि आप जितना अपना दिमाग लगाओगे उतनी ज़्यादा आप अपनी एनर्जी को गलत तरीके से यूज़ करते हुए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हो। ओके, इट्स एज इफ़ कि you know जब हमारी लाइफ में एक चीज़ अच्छी होती है तो हम इतना ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, हमारे अंदर इतनी ज़्यादा वो एक ईगो आ जाती है, हमें लगता है कि हम तो ये भी उखाड़ लेंगे, ये भी कर लेंगे, वो भी कर लेंगे। वो एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में मेक श्योर कि आप बहुत बैलेंस होके चल रहे हो, अपने आप को ग्राउंडेड करके चल रहे हो। अगर आप बहुत ज़्यादा आपका दिमाग चल रहा है तो मेक श्योर आप अपना वाटर इंटेक उतना ज़्यादा कर रहे हो। अगर आपको लग रहा है एनर्जी बहुत ज़्यादा है, एक्सेस में है, तो आपको ग्राउंडिंग करनी है, तब आपको अर्थ एलिमेंट यूज़ करना है। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है वृश्चिक राशि। ओके, वृश्चिक राशि वालों को लेके तो मुझे एक जो मुझे यहाँ पे मैसेज मिल रहा है, पहली चीज़ तो ये कि मुझे ऐसा लगता है कि कोई आपकी लाइफ में एक ऐसा you know secret admirer है या कोई एक ऐसा पर्सन है जो आपको स्टॉक कर रहे हैं, आपको दूर दूर से देखते हैं, आपको ऑब्जर्व करते हैं। ये जो पर्सन है आपको बहुत ज़्यादा आई थिंक आपको पसंद करते हैं, आपको लाइक करते हैं, आपकी इनोसेंस, ये स्पेशली उन लोगों के लिए है जो एक्चुअली में इनोसेंट हैं, ठीक है। तो उन लोगों के लिए ये बहुत आ, मुझे एक स्ट्रॉन्ग मैसेज मिल रहा है कि कोई पर्सन आपको डेफिनेटली, कोई न्यू पर्सन आपको रीच आउट करने वाला है। शायद से आप इस पर्सन को बिल्कुल भी नहीं जानते हो। और दूसरी चीज़ ये भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है कि you know आने वाले टाइम में अगर आप किसी चीज़ को लेके आप, आपके अंदर you know एक लेजीनेस आ गई थी या एक वो लिथार्जी आ गई थी या कुछ भी ऐसा, तो आने वाले टाइम में आप उस चीज़ से और निकलने वाले हो बेसिकली, ठीक है। और ये आपको तब होगा जब आप अपना वाटर एलिमेंट को स्ट्रॉन्ग करोगे, क्योंकि क्या होता है जब हमारे अंदर बहुत एनर्जी होती है, हमारे पास करने को कुछ नहीं होता है, तो हमारी जो भी फायर एनर्जी होती है वो सब ट्रांसफॉर्म हो जाती है हमारी तामसिक एनर्जी में, एंड then हम बहुत ज़्यादा लेज़ी हो जाते हैं, हमारा कुछ करने का मन नहीं करता है। तो आप जितना ज़्यादा वाटर से अपनी बॉडी को क्लीन करोगे उतना ज़्यादा आपकी जो फायर एनर्जी आप उसको अच्छे तरीके से यूज़ कर पाओगे। ओके, लेट्स सी हमारी धनु राशि को लेके क्या मैसेज है।
ऑल राइट, धनु राशि वालों को लेके जो मैसेज है वो ये है, नेक्स्ट 24 आवर्स में कुछ ऐसी थंडरबोल्ट वाली सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। एक ऐसी सिचुएशन या तो कोई फाइट में वो चीज़ बदल सकती है, किसी टाइप के डिस्प्यूट में वो चीज़ बदल सकती है, घर में कोई प्रॉपर्टी को लेके, इन सब चीज़ों को ले भी लेके भी कुछ ना कुछ लड़ाइयाँ, झगड़े, ये सब होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है नेक्स्ट 24 आवर्स में। तो मेक श्योर कि आप कुछ भी you know risk नहीं ले रहे हो, मेक श्योर आप कुछ भी कुछ नया प्लान नहीं कर रहे हो बिना अपने घर वालों से पूछे या जिनको भी आप इम्पोर्टेंट कंसिडर करते हो उनसे बिना पूछे आप कोई भी आगे नेक्स्ट एक्शन नहीं ले रहे हो। ओके, अदरवाइज़ आपके लिए जो चीज़ें हैं वो और स्लो हो जाएंगी, आपकी जो पर्सनल लाइफ की ग्रोथ है, आपके करियर की जो ग्रोथ है वो और स्लो हो जाएगी अगर आपने गलत डिसीजन लिया तो। ठीक है, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है मकर राशि। ओके, मकर राशि वालों के लिए जो मैसेज है वो ये है कि सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपकी फैमिली आपको किसी चीज़ को लेके प्रेशराइज़ कर सकती है या आपकी फैमिली आपको किसी डिसीजन को लेके इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर सकती है। सो नेक्स्ट 24 आवर्स में आपको इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखना है कि आपको अपनी फैमिली से या जो भी ऐसे लोग हैं जो आपको एक गलत डिसीजन लेने पे आपको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं या मजबूर कर सकते हैं, आपको उनसे थोड़ा सा बच के रहने की नीड है। आपको एक माइज़र वाली सिचुएशन में या एक माइज़र वाली पोजीशन में आने की नीड है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। ठीक है, फैमिली के बारे में नहीं सोचना, किसी के बारे में नहीं सोचना, यहाँ पे आपको अपने बारे में सोचना है, अपनी लाइफ के बारे में, अपने लॉन्ग टर्म डिसीजंस को लेके आपको सोचना है। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है कुंभ राशि। ओके, कुंभ राशि वालों की अगर मैं बात करूं, सबसे पहली चीज़ तो ये कि नेक्स्ट 24 आवर्स में थोड़ी सी एक माइंड वाली सिचुएशन क्रिएट हो सकती है, जहाँ पे कुछ लोगों को you know in fact मुझे ये भी लग रहा है कि आप काफ़ी ज़्यादा मेंटली एग्जॉस्टेड फील कर सकते हो, हेडेक हो सकता है, ये सब चीज़ें हो सकती हैं, बहुत प्रेशर फील हो सकता है दिमाग पे, ऐसा लग सकता है कि मतलब ये वाला पूरा एरिया काफ़ी ज़्यादा हैवी लग सकता है नेक्स्ट 24 आवर्स में। तो वहाँ पे और एक ऐसी भी सिचुएशन क्रिएट हो सकती है जहाँ पे आपको बहुत इंस्टेंट डिसीजंस लेने पड़े, बहुत स्पॉन्टेनियस डिसीजंस लेने पड़े या एक्शन लेने पड़े, तो इस चीज़ को लेके आपको प्रिपेयर्ड रहना है। और एक चीज़ आपको डेफिनेटली याद रखनी है कि क्या डेस्टिनी में है, क्या डेस्टिनी में नहीं है, इस चीज़ के ऊपर आपको बिल्कुल नहीं सोचना है। आपको जो सोचना है वो ये है कि आप अपनी डेस्टिनी को खुद कैसे क्रिएट करोगे अपने ब्यूटीफुल तरीके से। ओके, लेट्स सी मीन राशि को लेके क्या मैसेज है।
ओके, मीन राशि वालों को लेके जो मुझे यहाँ पे मैसेज दिख रहा है वो ये है कि you know कोई स्वीटली आपसे बात करके, आपके साथ बहुत हंस खेल के, ये सब चीज़ें करके, आपको प्लीज़ करके, इम्प्रेस करके वो आपसे कुछ गलत काम करवा सकते हैं, चाहे वो फैमिली को लेके है या आपके करियर को लेके है, किसी भी चीज़ को लेके है। तो अपने अंदर अपने दिमाग को खुला रखना, ठीक है, किसी इमोशंस में आके, बहकावे में आके, हा हा ही ही के वजह से या उस इन्फ्लुएंस में आके कुछ ऐसा मत कर देना जहाँ पे आपकी भी लाइफ हो, किसी और की भी ख़राब हो, या अगर आपके फैमिली का इन्वॉल्वमेंट है तो वहाँ पे भी वो चीज़ बहुत ज़्यादा वर्स हो सकती है। ओके, तो इस चीज़ को लेके आपको ध्यान रखना है। एंड ये थी आपकी रीडिंग। बाकी मैं मिलूँगी आपको कल फिर से, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।